ठीक है। गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? सभी का स्वागत है हमारे चैनल आर डब्ल्यू ए पर। तो आ जाएंगे सभी और आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। कैसे हैं जल्दी से? Good evening, good evening. Rajput है, गोविंद गोपाल, मंटू कुमार, गरिमा सिंह, पुष्पा, प्रीति कुमारी, सलोनी, राजन। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज आपका प्रैक्टिस सेट है टेन नंबर का और आज का सेशन पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जल्दी से आते हैं, स्पीड में आंसर करने हैं। और वो कह रहा है कि चौदहवीं दलाई लामा में रहते हैं, बताओ धर्मशाला में, कलिम्पोंग में, शिलांग में या गंगटोक में। The fourteenth Dalai Lama lives in Dharamshala, Kalimpong, Shillong, Gangtok. तो यहाँ पे मैं आपको बात चल रही है ये सारे, तो मैम देखिए यहाँ पे धर्मशाला में कहाँ रहते हैं, धर्मशाला। अब ये जो है ये क्या हिमाचल प्रदेश की शीतकालीन राजधानी है। कौन है ये? हिमाचल प्रदेश की शीतकालीन राजधानी कौन? धर्मशाला। अच्छा, बात आती है कि चौदहवें दलाई लामा, तो चौदहवें दलाई लामा जी का नाम क्या है, तो ये भी तो पता होना चाहिए। तो आप बोलोगे मैम तेंजिन ग्यात्सो। चौदहवें जो दलाई लामा है उनका नाम है तेंजिन ग्यात्सो, ग्यात्सो, ओके, तेंजिन ग्यात्सो। ये तिब्बत के राष्ट्रीय अध्यक्ष, ये कौन है ये आप बोलना तिब्बत के राष्ट्रीय अध्यक्ष, तिब्बत के राष्ट्राध्यक्ष, राष्ट्राध्यक्ष और आध्यात्मिक गुरु हैं। और क्या है आप बोलोगे मैम आध्यात्मिक गुरु, और क्या है आध्यात्मिक गुरु हैं। ये बात आपको बहुत अच्छे से याद करनी है। अगले पर चलते हैं, अगला क्वेश्चन, ठीक है, ये समझ में आया। हिमाचल प्रदेश की शीतकालीन राजधानी है धर्मशाला और ये यहीं पर ही रहते हैं, ये हो गया। और बात करते हैं हिमाचल प्रदेश में कितने दर्रे हैं, आप बोलना मैम एक तो बारह लाचा ला दर्रा है, बारह लाचा ला, बारह लाचा ला दर्रा है, हो ना। और एक कौन सा दर्रा है, आप बोलोगे मैम एक शिपकीला दर्रा है। और एक कौन सा दर्रा है हिमाचल प्रदेश में, आप बोलोगे मैम एक रोहतांग दर्रा है। रोहतांग, रे से रोहतांग, रे से कौन सी नदी का उद्गम होता है, रावी। और बा से बारह लाचला दर्रा, बा से कौन सी नदी, बारह लाचला दर्रे से कौन सी नदी निकलती है, चिनाब। चिनाब नदी पे जो परियोजना है सलाल बगलिहार दुलहस्ती। और शिपकीला नदी, शिपकीला दर्रे से भारत में कौन सी नदी एंटर करती है, सतलुज नदी जो है शिपकीला दर्रे से भारत में क्या करते हैं, प्रवेश करती है। और सतलुज की सहायक नदियां कौन कौन सी है, व्यास और स्पीति सतलुज की सहायक नदी है। व्यास और स्पीति सतलुज की सहायक नदी है। व्यास नदी भारत में बहती है, व्यास नदी व्यास कुंड से निकलती है। बताने को बहुत सारा है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
ये ध्यान से देख लेना क्या सिखाया मैंने। ऑलराइट, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि तेरहवीं शताब्दी में भारत आने वाला जो यात्री मार्को पोलो वो किस देश से था? उज्बेकिस्तान से था, इटली था, इटली से था, पुर्तगाल से था या फ्रांस से था? ये बता दीजिए कहाँ था। तो आप यहाँ पे आंसर करेंगे मैम तेरहवीं शताब्दी में जो भारत आने वाले यात्री थे मार्को पोलो वो इटली के रहने वाले थे। कहाँ के थे? इटली के रहने वाले थे। और ये व्यापारी, खोजकर्ता और राजदूत थे। व्यापारी थे, खोजकर्ता थे, राजदूत थे। ऐसा कहा जाता है एशिया पहुंचने वाला प्रथम यात्री माना जाता है। एशिया पहुंचने वाला, इसको क्या कहते हैं? एशिया पहुंचने वाला प्रथम यात्री, एशिया पहुंचने वाला प्रथम यात्री कहते हैं। एशिया पहुंचने वाला ये कौन थे? प्रथम यात्री थे। ये भी आपको याद रखना है, है ना। और ये तेरहवीं शताब्दी में भारत आने वाला यात्री कौन था? इटली, मार्को पोलो, जो यहाँ पे याद रखना ये किस देश से थे? इटली से थे। अगले फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन है? वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन है? देखो मैं यहाँ पे कुछ लिखवा रही हूँ, जैसे कणाद है तो आप बताओ कणाद किससे संबंधित है? आप बोलोगे मैम ये संबंधित है वैशेषिक दर्शन से। ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है वैशेषिक दर्शन से। मैंने कहा कपिल किससे संबंधित है? आप बोलना सांख्य दर्शन से संबंधित है। ये किससे संबंधित है? सांख्य दर्शन से संबंधित है। अक्षपाद गौतम किससे संबंधित है? ये न्याय, ये किससे संबंधित है? न्याय दर्शन से संबंधित है, है ना। और बचे पतंजलि, तो आप बोलेंगे मैम ये तो योग दर्शन से संबंधित है। पतंजलि किससे संबंधित है? योग दर्शन से, तो ये आपको याद रखना है, है ना। और आपको जैमिनी, जैमिनी किससे संबंधित है आप ये भी बता दीजिए। तो जैमिनी पूर्व मीमांसा दर्शन से संबंधित है, पूर्व मीमांसा दर्शन से संबंधित है। ये किससे संबंधित है? पूर्व मीमांसा दर्शन से संबंधित है। वादरायण, वादरायण किससे संबंधित है? उत्तर मीमांसा से संबंधित है। ये किससे संबंधित है? उत्तर मीमांसा से। तो आपको इतने कम से कम याद रखने हैं। तो वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? कणाद। हो, ओके, यहाँ तक समझ में आया? Who is the exponent of Vaisheshika philosophy? तो यहाँ पे जो याद करना है ये होगा इसका राइट आंसर। अगला सिखाए, अगला चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पृथ्वी द्वारा सूर्य की परिक्रमा करने के लिए लगने वाले समय की गणना करने वाले प्रथम भारतीय खगोल शास्त्री कौन थे? आर्यभट्ट थे, वेद भटनागर जी थे, या भास्कराचार्य थे, या विशुदेव तामाड़ी थे? तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? तो आप बोलोगे मैम जो आ, ये जो भास्कराचार्य थे ये कौन थे? आप बोलेंगे मैम ये प्रसिद्ध गणितज्ञ तथा कौन थे? प्रसिद्ध, प्रसिद्ध क्या थे? आप याद रखना मैम ये प्रसिद्ध गणितज्ञ, प्रसिद्ध गणितज्ञ तथा ज्योतिषी थे। पहली बात तो आपको ये पहचानना है, ये क्या थे? प्रसिद्ध गणितज्ञ एवं ज्योतिषी थे। अब मैंने कहा भास्कराचार्य ने जो है मुख्य ग्रंथ, इनका ग्रंथ क्या है? तो आप बोलोगे सिद्धांत शिरोमणि है। इनका भास्कराचार्य जी का ग्रंथ क्या है? आप बोलोगे सिद्धांत शिरोमणि है। याद करनी है जो चीजें सिखा रही हूं मैं, सिद्धांत शिरोमणि है, जिसमें किस किस का, जिसमें इसके कितने भाग है, जिसमें चार भाग है, जिसमें आप बोलेंगे एक तो लीलावती है, एक मैम जी बीजगणित है, और आपका एक बोलोगे मैम ग्रह गणित है, ग्रह गणित है, बीजगणित, ग्रह गणित, और एक है गोलाध्याय, ग्रह गणित, और एक है आपका गोलाध्याय। ये है, है ना। तो मैम इसके क्या है, जिसमें कितने भाग हैं, जिसमें चार भाग हैं। तो मैंने चारों के नाम ये लिख दिए हैं। सिद्धांत शिरोमणि में कितने भाग हैं? चार भाग, लीलावती, बीजगणित, ग्रहगणित और गोलाध्याय। ओके, यहाँ तक समझ में आया? अच्छे से याद रखिएगा जितनी चीजें सिखा रही हूँ। गुरुत्वाकर्षण, इन्होंने गुरुत्वाकर्षण शक्ति की भी खोज की थी भास्कराचार्य जी ने। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सा खेल बहुत लोकप्रिय था? तो आप यहाँ पे क्या आंसर करेंगे, फटाफट से बताते चले। Rohit, Ramita, Soni, Aarti, good evening, good evening. फौजी साहब, यादव पुत्र, which of the following sports was very popular in in ancient India? Chess था, क्रिकेट था, हॉकी था या फुटबॉल था? कौन थे? फटाफट थोड़ा स्पीड, थोड़ा जोश दिखाओ और अच्छे से आंसर करने की कोशिश करो। जितने भी स्टूडेंट हैं यहाँ पे, मैं चाहती हूँ पचास क्वेश्चन आपके डेली याद करने हैं एक घंटे के अंदर विद एक्सप्लेनेशन, बहुत अच्छे से। डेली सेवन पी एम पर ये क्लास होती है, आपको अच्छे से लाइव आना है। आप बोलोगे खेल बहुत लोकप्रिय था शतरंज, और शतरंज का जो जन्म माना जाता है इसका आविष्कार कहाँ पर हुआ था? भारत में। और इस ये जो है प्राचीन समय से ही खेला जा रहा है, तो इसका जो प्राचीन नाम था वो क्या था? चतुरंग था। इसका जो प्राचीन नाम था वो क्या बोलेंगे? वो चतुरंग था। और ये देखो भारत, भारत से ये कहाँ गया? भारत गया, भारत से फिर ये अरब गया, अरब से फिर ये यूरोप गया। और अगर ये कहा जाता है जब ये इन तीनों में फिर पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में ये पूरे विश्व में फैल गया कि शतरंज नाम का भी कोई खेल होता है, दो लोग आपस में खेलते हैं। ऑलराइट, ये बात बहुत अच्छे से याद रखेंगे। यहाँ तक समझ में आया? <laughs> ठीक है, ये प्राचीन नाम चतुरंग था, नाम भी देखो कितना अच्छा था। आगे आते हैं नेक्स्ट पर, तराइन का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया?
मुझे आप तराइन के सारे युद्ध बता दीजिए। चलिए अब आपसे मैंने कहा ये तराइन का प्रथम युद्ध पूछ रहा है, मुझे तो आप सेकंड भी बताओ कब लड़ा गया, मुझे आप थर्ड की डेट भी बताओ हैं, और ये जो है तराइन का प्रथम युद्ध और किस किस के बीच में लड़े गए ये भी बताओ तीनों। चलिए आप बोलोगे मैम तराइन का जो प्रथम युद्ध है वो ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ, किस किस के बीच में हुआ आप बोलेंगे, आप बताते चलो। फिर दूसरा बताओ पृथ्वीराज, आप बोलेंगे यहाँ पे मैम पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में, मोहम्मद गोरी के बीच में। मैंने कहा इसमें हारा कौन, तो आप बोलोगे मैम ये विजयी हुए, पृथ्वीराज चौहान क्या हुए, विजयी हुए। अच्छा बात आती है यहाँ की मैम सेकंड जो युद्ध हुआ था ये ग्यारह सौ बयानवे में हुआ था और थर्ड जो युद्ध हुआ था वो बारह सौ पंद्रह से सोलह तक हुआ था। अच्छा ये किस किस के बीच में हुआ, ये भी सेम पृथ्वी चौहान और पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वी और गोरी के बीच में हुआ ये भी। और ये किस किस के बीच में हुआ, तो आप बोलोगे इल्तुतमिश, इल्तुतमिश और किसके बीच में हुआ, यल्दोज कुलाचा के बीच में हुआ, यल्दोज यल्दोज कुलाचा के बीच में हुआ। किसके, यल्दोज कुलाचा के बीच में हुआ। और इसमें कौन विजेता हुआ, ये विजेता हुए इल्तुतमिश। तो आपको ना सन वगैरह सब याद करने हैं, पहला दूसरा सब पता चल गया। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने गयासुद्दीन बलबन को अपना प्रधानमंत्री नियुक्त किया था, किसने किया था, बोलो बोलो जल्दी से बताओ। हाँ, रजिया, मोइनुद्दीन, मुइजुद्दीन बहराम, नसीरुद्दीन महमूद, शमशुद्दीन इल्तुतमिश। यहाँ पे फटाफट से आंसर करो, दिल्ली सल्तनत में किसने गयासुद्दीन बलबन को, गयासुद्दीन बलबन को अपना प्रधानमंत्री नियुक्त करने वाले कौन थे? तो आप बोलोगे मैम नसीरुद्दीन महमूद। नसीरुद्दीन महमूद ने क्या किया था, गयासुद्दीन बलबन को अपना प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। अगला, मलिक इख्तियार उद्दीन अल्तुनिया ने रजिया सुल्तान को निम्न में से किस किले में कैद किया था? रजिया सुल्तान को किस किले में कैद किया था ये बता दीजिए, बताइए फटाफट से। जयपुर के जयगढ़ किले में, गोलकुंडा के गोलकुंडा किले में, जोधपुर के मेहरानगढ़ किले में या भटिंडा के किला मुबारक में? तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा भटिंडा के किला मुबारक में रजिया सुल्तान को कैद किया था। योगेंद्र जी आपका आंसर सही आया, बाकी के तो ऐसे ही आ गए हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना जो की गई थी, सबसे पहले तो ब आ रहा है ना इसमें, ब ब आ रहा है तो उससे आप याद रखना इसकी जो स्थापना की गई थी ना ब्रह्म समाज की, वो की गई थी बीस अगस्त को।
1828 ईस्वी में की गई ब्रह्म समाज। और किसने की थी? राजा राम मोहन राय जी ने की थी। ब्रह्म समाज का उद्देश्य क्या था, क्यों स्थापना हुई थी? आप बोलोगे मूर्ति पूजा का विरोध, है ना। एक तो मूर्ति पूजा का क्या था कि मूर्ति पूजा का विरोध, और दूसरी बात क्या थी? एकेश्वरवाद की उपासना, एकेश्वरवाद की उपासना, ये बढ़िया से याद रखना है। इन्होंने 1815 में आत्मीय सभा की भी स्थापना की थी। 1815 में क्या की थी? आत्मीय सभा की भी स्थापना। इनका एक, इनकी एक प्रसिद्ध कृति भी है, मुझे प्रसिद्ध कृति का नाम बता दो। इन्हें पता क्या कहा जाता है? इन्हें पुनर्जागरण का पिता भी कहा जाता है, इन्हें पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। इनकी मुझे प्रसिद्ध कृति बता दीजिए, तो आप बोलोगे मैम इनकी जो प्रसिद्ध कृति है प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस है, प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस है। ये भी आपको जीसस, ये आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। सारे पॉइंट्स आपको याद करते हुए चलना है, ठीक है। यहाँ पे मूर्ति पूजा का विरोध, मूर्ति पूजा का विरोध, ब्रह्म समाज का उद्देश्य भी पता चल गया। देवेंद्र नाथ टैगोर तथा आचार्य केशव चंद्र सेन भी इससे जुड़े हुए थे। कौन कौन जुड़ा हुए थे इससे? देवेंद्र नाथ टैगोर भी जुड़े हुए थे और केशव चंद्र सेन, ये जो दोनों व्यक्ति हैं ये ब्रह्म समाज से जुड़े हुए थे। आपको बहुत अच्छे से याद करना है। अगले पे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब राजा राम मोहन राय की पुस्तक गिफ्ट टू मोनोथिस्ट है ना, जैसे ये है ना, कैसे ब्रह्म में बै बकरी आ रही है तो ब से ब्रह्म समाज और बा से 20 अगस्त डेट याद कर लेना, कभी गलती नहीं होगा। अब यहाँ देखो मैम, ये जो है राजा राम मोहन राय की एक पुस्तक है, इसका नाम है गिफ्ट टू मोनोथिस्ट। क्या है? गिफ्ट टू मोनोथिस्ट। मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई है? तो इस गिफ्ट टू मोनोथिस्ट में फे आ रहा है। क्या आ रहा है? फे आ रहा है। तो समझ लो किस भाषा में लिखी गई होगी, दिमाग लगाओ। जब फे आ रहा है, ऑप्शन में कहीं फे दिख रहा है, बताइए कहीं दिख रहा है, उससे आप याद कर लेंगे, कभी जिंदगी में गलत नहीं होगा, मैं सच बता रही हूँ। गिफ्ट टू मोनोथिस्ट मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई है? फारसी में लिखी गई है। लिखने वाले कौन है? राजा राम मोहन राय जी। राजा राम मोहन राय के बारे में अभी मैंने बता दिया, ब्रह्म समाज की स्थापना की, आत्मीय सभा की स्थापना की, ओके। इन्हों की जो प्रसिद्ध कृति है प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस है, और राजा राम मोहन राय जी को पुनर्जागरण के पिता भी कहा जाता है। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। लोकसभा, अब आ गए हैं आपके पॉलिटी के क्वेश्चन, ओके, हिस्ट्री के मैंने करवा दिए हैं। लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है बताइए? केवल सत्ताधारी दल के लोकसभा के सदस्य, मैम अवतार बेस से हूँ, आपको देखने के लिए आया हूँ। अच्छा, आपको दिन देखे हुए बहुत दिन हो गए थे। ओहो, मतलब पढ़ने नहीं आए हो क्या, ये बताओ पहले तो तुम, तुम्हारी अभी क्लास लेते हैं हम। पढ़ने नहीं आए हो? हैं? लोकसभा के अध्यक्ष कौन चुनता है? तो आप बोलेंगे मैम जो लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं ना, वो बहुत अच्छे से याद रखना है, ये लोकसभा के अध्यक्ष लोकसभा के सभी सदस्य चुनते हैं, है ना। और निर्वाचन की तिथि राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त की जाती है। निर्वाचन की जो तिथि होती है ना, निर्वाचन तिथि राष्ट्रपति द्वारा तय की जाती है। किसके द्वारा तय की जाती है निर्वाचन तिथि? आप बोलेंगे मैम राष्ट्रपति जी के द्वारा तय की जाती है, ये भी याद निश्चित की जाती है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा वर्ष का एक निश्चित कार्यकाल होता है और राष्ट्रपति द्वारा इसे किसी भी समय भंग किया जा सकता है। जी, राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता, इसे भंग किया जा सकता है। तो ये आप क्या बोलोगे मैम, लोकसभा का जो कार्यकाल पांच वर्ष का मेरे हिसाब से, और आपको भी यही राइट आंसर याद रखना है, ठीक है। और ये जो है इसे किसी भी समय क्या किया जा सकता है, लोकसभा को किसी भी समय भंग किया जा सकता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन कभी लोकसभा अध्यक्ष ही नहीं रहे? मीरा कुमार, मीरा कुमार, बलराम जाखड़, चंद्रशेखर, जीएमसी बालयोगी। मीरा कुमार जो है पहली महिला स्पीकर हैं। इनकी बात करें तो ये है पहली महिला स्पीकर। कौन है? ये है पहली महिला स्पीकर हैं। बलराम जाखड़ जी ये भी स्पीकर हैं, इनको भी बनाया गया, ये भी स्पीकर रहे हैं, है ना, 1980 में, 1980 से 1989 के मध्य तक। चंद्रशेखर जी ये नवे प्रधानमंत्री हैं। ये कौन है? आप बोलेंगे मैम ये तो नवे प्रधानमंत्री है। जीएम योगी जी ये भी आप बोलोगे ये भी मैम ये भी स्पीकर रहे हैं। तो स्पीकर नहीं रहे कौन? चंद्रशेखर जी नहीं रहे। आपका राइट आंसर पता चल गया आपको। गलत गलत क्वेश्चनों का आंसर नहीं करना है, सही सही आंसर करना है, ठीक है। चंद्रशेखर जी प्रधानमंत्री रहे हैं। लोकसभा की पहली महिला स्पीकर कौन थी? इंदिरा गांधी, मीरा कुमार, सरोजनी नायडू या Leela Seth? Who was the first women speaker of the Lok Sabha? तो लोकसभा की जो पहली महिला स्पीकर है, मैंने कहा निर्विरोध चुनी गई थी 2009 में। कब चुनी गई थी? 2009 में। 2009 में निर्विरोध चुनी गई थी, निर्विरोध चुनी गई थी, ठीक है। तो पहली महिला स्पीकर कौन है हमारी? मीरा कुमार जी हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से पॉपुलर चैम्बर किसे कहा जाता है?
राज्यसभा को, राज्य विधानसभा को, ग्राम सभा को या लोकसभा को? तो आप बोलेंगे ma'am which of the following is called popular chamber. Popular chamber कहा जा रहा है लोकसभा को, है ना, लोकसभा, ठीक है। लोकसभा को क्या कहा जाता है? पॉपुलर चैम्बर कहा जाता है। उत्तर प्रदेश के बाद किस राज्य में लोकसभा सीटों की संख्या सबसे अधिक है? लोकसभा सीटों की संख्या सबसे अधिक है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार या तमिलनाडु। देखिए यहाँ पे बात करते हैं यूपी में जो लोकसभा सीटें हैं वो आपकी कितनी है? 80। यूपी में कितनी है? 80। ओके, फिर महाराष्ट्र में कितनी है? 48 है। वेस्ट बंगाल की बात कर लें तो 42 है। इसके बाद वेस्ट बंगाल की, वेस्ट बंगाल की आप याद रखेंगे 42 है। ओके, और बिहार की 40 है, और बिहार की 40 है। तो यूपी की देश कितने, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? B will be the right option. B कितनी आ जाएगा? B will be the right option. अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? अविश्वास प्रस्ताव राज्यसभा, लोकसभा, किसी भी सदन में या इनमें से कोई नहीं? इनमें से कोई नहीं, बता दो फटाफट से क्या होगा इसका राइट आंसर, जल्दी जल्दी। तो आप बोलोगे मैम अविश्वास प्रस्ताव जो है लोकसभा में लाया जाता है। किस सदन में लाया जाता है? लोकसभा में लाया जाता है। सारे न्यू क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं चाहती हूँ आप बढ़िया से क्वेश्चनों का आंसर करें। ऑलराइट, अब आ गए हैं आपके ज्योग्राफी के क्वेश्चन। हाँ ओके, आपका पॉलिटी भी निपट गई है ना, आ, वो भी निपट गया, हिस्ट्री भी। अब आकार सबसे बड़े सबसे छोटे के अनुसार महासागरों का सही क्रम कौन सा है? मेरे हिसाब से एक ट्रिक याद कर लो, प्रे अट ही और अंटा। अब बताओ शुरू में प्रे कहाँ पे है, फिर अट कहाँ पर है, फिर ही कहाँ पर है और अंटा कहाँ पर है। पहले नंबर पे प्रे प्रशांत महासागर, ऐसे अटलांटिक महासागर और तीसरे हिंद महासागर, फोर अटलांटिक महासागर। अब आप बताइए कहाँ लिखा हुआ है, तो आप राइट आंसर करेंगे मैम ये तो इसमें लिखा हुआ है प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर और अंटार्कटिक महासागर, कभी गलती नहीं होगा। और देखो कितनी गलत, आपने फिर क्वेश्चन का आंसर गलत कर रहे हो, कैसे गलत कर रहे हो? इधर देखो सब, चलो डिजिटल बोर्ड पे कि ये कहा कह रहा है कि ये कह रहा है महासागरों का सही क्रम कौन सा है। सबसे बड़ा प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो न्यू गिनी है, फिर अटलांटिक महासागर, फिर हिंद। मैंने कहा ना एक ट्रिक याद करो, ये प्र हट ई अंटा, ये ट्रिक है, कभी जिंदगी में गलत नहीं होगा। बाकी आपका मन। आगे अच्छा जी, आगे आते हैं नेक्स्ट पर। आ, एस्किमो किस भौगोलिक क्षेत्र से संबंधित है? पहली बात तो एस्किमो एक ट्राइब का नाम है, ये पाई जाती है कनाडा में। ओके, ये कहाँ पाई जाती है? एस्किमो जो जनजाति है आपको मिलेगी कनाडा में, या ये कह सकते हैं ये हमें ध्रुवीय क्षेत्रों में मिलती है। कौन से रीजन में मिलती है? ध्रुवीय क्षेत्रों में। और एस्किमो है ना, एस्किमो जो है ये कौन से बर्फ के बने घर में रहते हैं? बर्फ के बने घर। और बर्फ के बने घर का नाम क्या होता है? आप बोलोगे मैम इग्लू होता है। और एस्किमो जनजाति के मैंने कहा कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दीजिए। एस्किमो जनजाति जो है रेंडियर कुत्ता पालते हैं। क्या पालते हैं? रेंडियर कुत्ता पालते हैं। ऑल राइट, ये आपको बढ़िया से याद रखना है। रेंडियर कुत्ते क्या खींचते हैं? स्लेज गाड़ी खींचते हैं। कौन सी गाड़ी खींचते हैं? स्लेज गाड़ी खींचते हैं। और ये जिससे शिकार करते हैं, यानी कि इनके हथियार का नाम बता दीजिए क्या है। एस्किमो जनजाति के हथियार का नाम हा से हथियार, हा से हारपून है। इनके हथियार का नाम हारपून है। और एस्किमो जनजाति जो है स्लेज गाड़ी, रेंडर कुत्ता, हर इनकी जो नाव का नाम है, उनकी नाव का नाम, एस्किमो जनजाति की नाव का नाम कयाक है। एस्किमो जनजाति की नाव का नाम बताओ क्या है? कयाक है। कयाक। हथियार हारपून है, रेंडियर कुत्ता पालते हैं, क्या गाड़ी खींचते हैं? स्लेज गाड़ी खींचते हैं, बर्फ के बने घर इग्लू में रहते हैं। ठीक है, बहुत अच्छे से याद करना है। अगले में चलें, नेक्स्ट आगे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? एस्किमो किस भौगोलिक क्षेत्र से संबंधित है? तो यहाँ पे जो याद रखना है, आप बोलोगे मैम ये ध्रुवीय क्षेत्र से संबंधित है। अगला, एक अपवाह द्रोणी को दूसरे से अलग करने वाली सीमा रेखा को क्या कहा जाता है? बताइए क्या कहा जाता है? तो आप क्या बोलोगे मैम? बाढ़कृत मैदान, जल संभर, या आप जल संभर को दूसरे नाम से भी जान सकते हैं जल विभाजक। क्या कह सकते हैं मैम? इसे जल विभाजक भी कह सकते हैं, है ना, जल विभाजक। जैसे मान लो एक बड़ी नदी है, उसमें सहायक नदियां मिल रही हैं, तो उसे क्या बोलेंगे, हैं? और एक नदी है जो बड़ी नदी से अलग हो रही है, उसे जल संभर। यानी ये लाइन लिखी हुई आ जाए ना, तो आपको याद रखना है कि एक अपवाह द्रोणी को दूसरे से अलग करने वाली, अलग अलग अगर ये आ जाए ना, अलग करने वाली सीमा रेखा को क्या कहा जाता है? जल संभर या जल विभाजक कहा जाता है। अब पेट्रोलॉजी क्या है?
जैसे आ, मिट्टी के अध्ययन को क्या कहते हैं? पेडोलॉजी। मिट्टी के अध्ययन को पेडोलॉजी कहते हैं ना। जैसे आपके कहने लगे वैसे ही मिट्टी के अध्ययन को क्या कहते हैं? मिट्टी के अध्ययन को कहते हैं, बताओ, पेडोलॉजी। क्या कहते हैं? पेडोलॉजी। वैसे ही झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? निम्नोलॉजी कहते हैं, निम्नोलॉजी कहते हैं। उसी तरीके से पेट्रोलॉजी जो है उसमें चट्टानों का अध्ययन करते हैं। चट्टान कितने प्रकार की होती हैं? आप बोलोगे तीन प्रकार की। कौन कौन सी? एक तो आग्नेय होती है, एक आपकी अवसादी, और एक कौन सी होती है आपकी कायांतरित होती है, कायांतरित होती है। आग्नेय चट्टान को क्या कहते हैं? प्राथमिक चट्टान या जनक चट्टान कहते हैं। ओके, या क्या कहते हैं? जनक चट्टान। ये जो है इसमें क्या है? जीवाश्म नहीं पाए जाते। क्यों नहीं पाए जाते? जीवाश्म नहीं पाए जाते। और आग्नेय मेघमा के ठंडा होने से, मेघमा के ठंडा होने से इसका निर्माण होता है आग्नेय चट्टानों का। ओके, हाँ, अवसादी चट्टानों में कोयला पाया जाता है। आगे आते हैं, जीवाश्म भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट, सोने की खदान के धंसने के कारण खबरों में रहा शिनजियांग प्रांत किस देश में स्थित है? अभी जो 2023 में के ही क्वेश्चन है, ये 2023 का ही क्वेश्चन है। और ये क्या है, इसका आंसर दीजिए। तो जनवरी 2023 में आ, ये जो है सोने की खदान के धंसने के कारण ये खबरों में रहा था शिनजियांग। तो ये आपका है चीन में। कहाँ का है ये? चीन में है। आगे आते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा दर्रा दिए गए स्थान से सही तरीके से मेल नहीं खाता है? जैसे जोजिला दर्रा है जम्मू कश्मीर में, माना दर्रा उत्तराखंड में, शिपकीला दर्रा कहाँ पर है? आप क्या आंसर करोगे? तो शिपकीला दर्रा हिमाचल प्रदेश में है। शिपकीला दर्रा कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है। और नाथुला दर्रा आपका सिक्किम में है। ये भी हो गया, ठीक है। अब मैंने कहा कश्मीर घाटी को लेह से जोड़ता है। जोजिला दर्रा किसको? कश्मीर घाटी को लेह से जोड़ता है। अच्छा, मैंने कहा माना दर्रा, तो माना गांव को तिब्बत से जोड़ता है। माना दर्रा क्या करता है? माना गांव को, माना गांव को तिब्बत से जोड़ता है। माना गांव को किससे जोड़ता है? तिब्बत से जोड़ता है। फिर मैंने कहा शिपकीला दर्रा बताओ फटाफट से, तो आप बोलोगे शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। ये क्या करता है? शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। शिमला शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। चुम सिक्किम को चुम्बी घाटी से जोड़ता है। ये जो दर्रा है ये सिक्किम को चुंबी घाटी से जोड़ता है, चुंबी घाटी से जोड़ता है, बढ़िया से याद रखनी है। अगला तो यहाँ पे जो यहाँ पे जो क्वेश्चन था राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला, मुंबई से गोवा के बीच भारत के पश्चिमी तट के विस्तार को किस रूप में जाना जाता है, ये बता दीजिए। और सभी एक बार देखती हूँ कितने बच्चे देख रहे हैं। हाँ जल्दी से बता दीजिए क्या होगा इसका राइट आंसर। इतने मैं देख लेती हूँ तुम कितने बच्चे हो, और क्लास को लाइक जरूर कर देना। मुंबई से गोवा के बीच भारत के पश्चिमी तट के विस्तार को किस रूप में जाना जाता है, फटाफट से आंसर दीजिए क्या होगा। देख रही हूँ मैं, हाँ तो आप क्या क्या आंसर आ रहा है मैम? अरे हाँ कहाँ थे, चलो तो मुंबई से गोवा के बीच में जो आपको बोलना है यहाँ पे कोंकण के रूप में जाना जाता है। क्या कोंकण तट? मालाबार तट किसको कहते हैं? केरल को कहते हैं। मुंबई किस द्वीप पर स्थित है? आप बोलना मुंबई सालसेट द्वीप पर स्थित है, सालसेट द्वीप पर। और एलिफेंटा द्वीप कहाँ पर है? एलिफेंटा द्वीप कहाँ पर है ये बोलना कि मैम ये मुंबई में है। एलिफेंटा द्वीप कहाँ पर है तो आप बोलोगे ये मुंबई में है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा तट और इसकी स्थिति वाले राज्य का युग्म गलत है? अब बता दीजिए। देखिए गोवा तट कर्नाटक में है, बिल्कुल बढ़िया। काठियावाड़ तट गुजरात में, जी। और मैंने आपको गुजरात में एक पहाड़ियां बताई थी, कौन सी पहाड़ी कल बताई थी? शत्रुंजय पहाड़ी। कुछ वैसे तो देखो गुजरात में बहुत सारी पहाड़ियां हैं, कच्छ है, मांडव है, बरदा है, गिरनार है, गिर पहाड़ी। महाराष्ट्र में कौन कौन सी पहाड़ी है? अजंता, बालाघाट, गाविलगढ़, सतमाला और हरिश्चंद्र पहाड़ी है। और तमिलनाडु में भी आपकी जवादी पहाड़ी, शेवराय पहाड़ी, ये सब पहाड़ियां हैं। अब देखो मालाबार तट आपका कहाँ पर है? ये केरल में है मैम जी, तमिलनाडु में थोड़ी है। कोंकण तट महाराष्ट्र में है और काठियावाड़ तट गुजरात में है। और यहाँ पे क्या आंसर करोगे? गोवा तट कर्नाटक में है। सभी अच्छे से क्लास को लाइक करेंगे, शेयर भी करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला ये कह रहा है स्पीति नदी। अभी मैंने स्पीति नदी के बारे में अभी भी सिखाया ना, जिसकी व्यास भी सहायक नदी है। अब तुम बता दो क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहाँ पे स्पीति नदी निम्नलिखित में किस नदी की सहायक नदी है? मेरी बात ध्यान से सुनेंगे सभी स्टूडेंट्स। देखो मैं बात करती हूँ यहाँ पे क्या क्या कह रही हूँ, जैसे स्पीति नदी, पहली बात तो व्यास प्लस और सतलुज दिमाग में डाल लो, व्यास और स्पीति, व्यास और स्पीति किसकी सहायक नदी है? सतलुज की सहायक है दोनों। आप बोलोगे मैम सतलुज, व्यास नदी कहाँ बहती है? व्यास नदी सिर्फ भारत में बहती है, व्यास नदी सिर्फ भारत में बहती है, सिर्फ भारत में बहती है। अच्छा सतलुज नदी की बात कर रहे हैं, सतलुज नदी कहाँ से निकलती है? आप बोलेंगे मैम ये निकलती है कहाँ से?
तिब्बत की राकसताल झील से निकलती है। कहाँ से निकलती है? आप याद रखेंगे तिब्बत की राकसताल झील से निकलती है। सतलुज नदी भारत में किस दर्रे से एंटर करती है? शिपकीला दर्रे से एंटर करती है। सतलुज नदी पे कौन कौन सी परियोजना है? इस पे आप बोलेंगे सबसे फेमस परियोजना भाखड़ा नांगल बांध है। सबसे फेमस परियोजना भाखड़ा नांगल बांध। और भी है नाथपा झाकरी परियोजना है, नाथपा झांकरी परियोजना है और आपकी कोलडाम परियोजना है, ये याद रखनी है आपको। और दूसरी बात देखो इधर आओ, सतलुज प्लस व्यास नदी के इन दो नदियों के संगम पर है हरी के बैराज। और हरी के बैराज से कौन सी नहर निकाली गई है? हरी हरी के बैराज से इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है। इंदिरा गांधी नहर क्या है? आप बोलोगे ये भारत की सबसे लंबी नहर है, ये भारत की सबसे लंबी नहर है। और हरी के बैराज पंजाब में एक जगह है, पंजाब में एक जगह है हरी के, ये वहां पर स्थित है। ओके, सतलुज की सहायक नदियां बता दी मैंने, क्या है? व्यास और स्पीति है, है ना। और आगे मैं बता दूं जैसे व्यास नदी पे कौन सी परियोजना है? पोंग डैम परियोजना है। रावी नदी पर चमेरा, रावी नदी पर कौन कौन सी? चमेरा व थीन परियोजना है। और थीन परियोजना का क्या नाम बताया था? रणजीत सागर बांध। चिनाब नदी पे कौन सी परियोजना है? आप याद रखोगे सलाल बगलिहार व दुलहस्ती परियोजना है, सलाल बगलिहार व दुलहस्ती परियोजना है। चिनाब नदी का पुराना नाम अस्किनी है। सिंधु की सबसे लंबी सहायक नदी है चिनाब। बा आ रहा है ना इसमें, बारालाचा दर्रे से निकलती है, अच्छे से पढ़ लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पहले स्पीति नदी निम्नलिखित में किसकी सहायक नदी है? सतलुज की सहायक नदी है। किशन गंगा नदी निम्नलिखित में किस नदी की प्रमुख सहायक नदियों में से एक है? किशन गंगा। तो बात यहाँ पे हो रही है किशन गंगा की, तो यहाँ पे मुझे देखो झेलम नदी लिखा मैंने। सबसे पहले झेलम नदी के किनारे स्थित शहर बताओ, झेलम नदी की मुझे परियोजना बताओ। ओके, ये सारी चीजें याद करनी होती हैं, है ना। तो अब बताओ, हाँ हाँ जल्दी सभी अच्छे से आंसर करेंगे, फटाफट से क्लास को लाइक भी कर दीजिएगा फटाफट। किशन गंगा नदी जो है झेलम की सहायक नदी है, झेलम की सहायक नदी है झेलम। पोहरू, झेलम और किशन गंगा और पोहरू, एक और लिख लो कि झेलम की जो सहायक नदी है ना वो किशन गंगा एवं पोहरू है, पोहरू, पोहरू, ये दोनों इसकी सहायक नदियां हैं। इसके जो किनारे जो स्थित शहर है वो आप बोलेंगे श्रीनगर है। इस पे जो परियोजना है श्रीनगर झेलम पर वो तुलबुल व उरी परियोजना है। कौन सी परियोजना? तुलबुल व उरी परियोजना है। ये बढ़िया से याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी नदी जास्कर और लद्दाख पर्वतमालाओं के बीच बहती है? इधर आओ, ये बनाया मैंने मैप, ये मैंने मैप बनाया, आप मुझे खुद बताना। और ये मैंने कहा ये है आपकी लद्दाख रेंज, ये है आपकी जास्कर रेंज। ओके, अब जो मैंने कहा कि ये निकली आपकी सिंधु नदी और ये इसने ऐसे करके क्या करा, ये गई ऐसे, इसने एंटर किया यहाँ से और लद्दाख श्रेणी को काटते हुए यूं यूं करके ऐसे बह गई। तो ये है आपकी इंडस, इंडस यानी सिंधु नदी। और मैंने कहा ये है इसकी कौन सी रेंज, ये वाली है लद्दाख रेंज और ये है इसकी, ये है जास्कर रेंज। तो कौन सी नदी जो है लद्दाख और जास्कर श्रेणी को काट रही है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, सिंधु। और सिंधु की बाएं तट की सहायक नदियां कौन कौन सी हैं, आप बोलोगे मैम इसकी बाएं तट की जो सहायक नदियां हैं ना, कौन कौन सी बताओगे, एक तो झेलम बताना, झेलम, चिनाब, रावी, रावी, व्यास, सतलुज, सतलुज और जास्कर बताओगे। ये तो है सिर्फ बाएं तट की। सिंधु की दाएं तट की सहायक नदियां कौन कौन सी बताओगे, तो दाएं तट की गिलगित, गिलगित, खुर्रम, खुर्रम, तोची, गोमल, <laughs> विबोआ, विबोआ, ओके ये है। और काबुल भी है, काबुल, ओके ये याद रखना है, ठीक है। और श्योक नदी तो बाएं तट की सहायक नदी है। सिंधु की जो श्योक नदी है, सिंधु नदी किस झील से निकलती है, तो आप बोलेंगे मानसरोवर झील से। सिंधु नदी किस पर्वत श्रेणी से निकलती है, तो आप बोलोगे मैम कैलाश पर्वत श्रेणी से निकलती है, है ना। <coughs> और क्या है यहाँ पे, तो कौन सी नदी जास्कर और लद्दाख पर्वतमालाओं के बीच से बहती है, तो आपको आंसर क्या करना है, सिंधु नदी बहती है। कौन सी नदी बहती है, सिंधु नदी। पंचनद नदियां कौन सी हैं, पंचनद नदियां बताओ। पंचनद नदियां झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलुज हैं। और सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित शहर कौन सा है, सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित शहर, जब मैं यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा करूं तो प्लीज आप बताया करो, है ना। अब क्या है सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित शहर, लेह बताइए आप। ओके, सिंधु नदी अपना क्या करती है, अरब सागर में अपना जल गिराती है, है ना। हाँ चलो अगला, ये जो है जब मैं आपसे ये लिखा करूँ ना तो आप मुझे बताने की कोशिश क्या करा करो कि सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित शहर लेह है। पंचनद नदियां किस किस से मिलकर बनती हैं, तो आप बोलोगे कि मैम झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज। सिंधु नदी के बाएं तट पर, दाएं तट पर कौन सा शहर है ये भी बताना है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? सिंधु नदी की जो सबसे बड़ी सहायक नदी है ना वो चिनाब है। सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी चिनाब। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी नदी सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है? कौन सी नहीं है?
बताओ। सिंधु, अब ये कह रहा है कि सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है, कौन सी नहीं है? चलो बताओ। तो आप बोलोगे देखिए मैम ये है गंगा, गंगा की बात करें अगर, गंगा की बाएं और दाएं तट की सहायक नदियां बताइए क्या होंगी, तो आप बोलोगे देखिए मैम इसका इजी याद करना बहुत है, दाएं तट की तो दो है सिर्फ, एक है यमुना और एक है सोन, एक है यमुना एक है सोन। लेकिन बाएं तट की गंगा की जो सहायक नदियां हैं वो रामगंगा है, गोमती है और घाघरा है और आपकी गंडक है, कोसी है और महानंदा है। तो गोमती तो यहाँ आ गया ना, यहाँ आ गया किसमें, ये तो रंग, किसकी होगी, गंगा की सहायक नदी। तो आप बोलोगे मैम यहाँ पे ये राइट आंसर आ जाएगा, ये यहाँ के कहाँ से निकलती है, यूपी के पीलीभीत जिले से निकलती है, यूपी के पीलीभीत जिले से निकलती है। अच्छा, या आप बोलोगे यूपी की कौन सी झील से, फुलहर झील से, है ना। यूपी की अगर पूछे किस झील से, तो आप बोलना फुलहर झील से निकलती है। दूसरी बात आपको याद रखना है कि गोमती नदी के किनारे स्थित शहर लखनऊ, जौनपुर, सुल्तानपुर है। कौन कौन से हैं? लखनऊ, जौनपुर और सुल्तानपुर है, ये भी बढ़िया से याद रखेंगे गोमती नदी के बारे में। और, और क्या बात याद करनी है, हैं सबको बढ़िया से याद करते हुए चला करो, ठीक है। गोमती नदी, गोमती नदी गंगा ये मैदानों से निकलने वाली, जो मैदानी क्षेत्र से मिलने वाली गंगा की सहायक नदी है, है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अच्छा, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? भारत में से कौन सी नदी नहीं निकलती? तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, देखो झेलम नदी तो बताओ जल्दी से, झेलम नदी तो आपकी वे-, वेरीनाग नामक स्थान से निकलती है ये तो, है ना मैडम जी, तो वेरीनाग नामक स्थान से। चिनाब नदी बारालाचला दर्रे से, जो कि हिमाचल प्रदेश में है, बारालाचला दर्रे से। और सतलुज नदी तिब्बत की राकसताल झील से निकलती है, ये कहाँ से निकलती है? तिब्बत की राकसताल झील से निकलती है। रावी नदी हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रे से निकलती है, रोहतांग दर्रे से। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फटाफट से बताओ। आप बोलोगे कि मैम सतलज नदी का उद्गम भारत में नहीं है, है ना। चलो अगले पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। गलत तो नहीं हुआ? हाँ, हम्म, अरे अरे क्या हो गया, ये क्या हो गया, यहाँ पे थे, हाँ। अगले पर आते हैं, खनिज और इसकी साइट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन गलत है? लोह अयस्क बैलाडीला, सिल्वर जावर, कोल झरिया, बॉक्साइट या खेतड़ी। आप यहाँ पे बोलेंगे मैम बेलाडीला की खान तो है छत्तीसगढ़ में, ये खान है बेलाडीला खान किस राज्य में है? छत्तीसगढ़ में सिचुएटेड है। अच्छा, सिल्वर जावर बिल्कुल ठीक है, तो जावर की खान राजस्थान में मिलेगी। झरिया आपका कहाँ मिलेगा? झारखंड में मिलेगा, झरिया झारखंड में। खेतड़ी ये तांबे के लिए प्रसिद्ध है और ये खेतड़ी है कहाँ पर? राजस्थान के झुंझुनू जिले में है। अब बताओ झुंझुनू जिले में है। तो राइट आंसर क्या हो गया? आप बोलोगे देखिए मैम खेतड़ी से तांबा निकल रहा है, तो फिर ऑप्शन क्या हो जाएगा मैम? डी, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोल, कोल मीन्स कोयला, कोयला झरिया, झरिया झारखंड में है, जावर की खाने राजस्थान में है, बेलाडीला की खाने छत्तीसगढ़ में है, ये भी याद रखना है। और लोह अयस्क निकलता है बेलाडीला की खान से, जो है आपका हेमेटाइट लोह अयस्क निकलता है। हेमेटाइट द्वितीय कोटि का लोहा होता है ये, क्योंकि लोहा कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार का होता है, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लियोनाइट, सिडेराइट। सबसे उच्च कोटि का जो लोहा होता है वो मैग्नेटाइट। भारत में जो सबसे ज्यादा लोहा मिलता है वो है हेमेटाइट, और हेमेटाइट जो लोहा है वो बेलाडीला की खान से भी निकाला जाता है। बेलाडीला की खान किस स्टेट में है? छत्तीसगढ़ में है, ये भी याद करना है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सेलम इस्पात संयंत्र कहाँ पर स्थित है? सलेम, सलेम कह सकते हैं, हाँ ठीक है, जल्दी से बता दीजिए। चलो अभी लास्ट में देखूंगी, जल्दी से आंसर करो पहले आप, बीच बीच में फटाफट से आंसर करो क्या कह रहा है। हाँ जी बताओ क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन। मैम सेलम इस्पात संयंत्र, सलेम इस्पात संयंत्र कहाँ पर है? आ, बिल्कुल राइट ऑप्शन तमिलनाडु में है। कहाँ पर है? देखो महाराष्ट्र में तो तारापुर है, महाराष्ट्र में तारापुर है, और उड़ीसा में राउरकेला है, उड़ीसा में राउरकेला इस्पात संयंत्र है। तारापुर महाराष्ट्र में है नाभिकीय संयंत्र। भारत में कृष्ण क्रांति उत्पाद के विनिर्माण से संबंधित है। फटाफट से आंसर करिए, है ना। भारत में कृष्ण क्रांति उत्पाद के विनिर्माण से संबंधित है। आप जल्दी से बताइए, काठ कोयला, कच्चा पेट्रोलियम, हीरा, काला चना। Krishna revolution in India is related to manufacturing of product. देखिए आपको मैं बता दूं, जैसे गोल क्रांति किससे संबंधित है, हैं? और बताइए इंद्रधनुषीय क्रांति बताओ, इंद्रधनुषीय क्रांति बताओ किससे संबंधित है। परामनी क्रांति बताओ किससे संबंधित है, परामनी क्रांति। गोल क्रांति आप बोलोगे मैम आलू से संबंधित है। ये सभी क्षेत्रों में उत्पादन की वृद्धि से संबंधित है, सभी क्षेत्रों के उत्पादन में उत्पादन में वृद्धि से संबंधित है और वृद्धि से संबंधित है। और परामनी क्रांति किससे संबंधित है? भिंडी से संबंधित है। अच्छा, अब यहाँ पे बात आती है कृष्ण क्रांति, तो कृष्ण क्रांति जो है कच्चा पेट्रोलियम से संबंधित है। किससे संबंधित है? कच्चा पेट्रोलियम से। ओके, चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हेराड डोमर विकास मॉडल बचत और निवेश की भूमिका को प्रमुखता से दर्शाने के लिए जाना जाता है। भारत की कौन सी पंचवर्षीय योजना इस मॉडल पर आधारित है? हेराड डोमर मॉडल पर कौन सी पंचवर्षीय योजना आधारित है? तो मैं यह पंचवर्षीय योजना जो है प्रथम प्रथम पंचवर्षीय योजना पहली, अब इसकी डेट बता दो, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को प्रारंभ हुई थी। एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को क्या हुई थी ये? प्रारंभ हुई थी। और ये किस मॉडल पर आधारित है? तो आप बोलोगे हेराड डोमर पर आधारित है। यहाँ तक चीजें ठीक है, सबको समझ आ रहा है? फटाफट से अच्छे से आंसर करो, सभी अच्छे से क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेंगे। अच्छा जल्दी से बताइए, यहाँ तक आपको समझ आ रही है चीज़ें? अगले क्वेश्चन पर चलें, फटाफट से आंसर करेंगे सभी स्टूडेंट। यहाँ तक समझ आया? पहले तो बताओ, भिंडी तो मैं खाती नहीं, तो भिंडी आप खाती नहीं, लेकिन भिंडी का पूछ लो। आ, आ, परामनी क्रांति भिंडी से संबंधित है, है ना? परामनी क्रांति किससे संबंधित है? भिंडी से। अच्छा ठीक है, अब बहुत मैं आराम से बढ़ाऊंगी। और कुछ प्रॉब्लम है अब मुझे बता दो फटाफट से, तभी तो मुझे पता चलेगा। चलिए और जल्दी से बताइए। हाँ चलो, है ना, आगे चलते हैं। अभी मैं स्लो स्लो पढ़ाती हूँ। पीएमजीवाई का पूर्ण रूप क्या है? चलो हाँ, थोड़ा मैम स्लो चलिए, ठीक है, स्लो चलेंगे। और <laughs> चलो अब बताओ। हाँ आ, <laughs> और सभी अच्छे से क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और हमारे चैनल को ना सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। चलो हाँ ठीक है। पीएमजीवाई का पूर्ण रूप क्या है? प्रधान प्रधानमंत्री ग्राम योजना, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, प्रधानमंत्री गुरुकुल योजना या प्रधानमंत्री गरीब योजना। अब मैं देखो आराम से बढ़ा रही हूँ, आप बोलोगे मैम प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान केरल में स्थित है? केरल में बता दो क्या होगा। केरल में काजीरंगा, असम में संजय गांधी, तडोबा, अराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान, कौन सा है? ग्रामोदय, है ना। हाँ अब आप जल्दी जल्दी आंसर करो तब मुझे पता चलेगा। अच्छा जी, तो यहाँ पे जो राइट आंसर आ रहा है मैम केरल में कौन सा है, तो फटाफट से आंसर क्या करोगे आप बोलोगे, बताओ जल्दी से, जल्दी जल्दी बता दो सारे। अभी आपके कमेंट्स एक मिनट। हम्म मैम मेरा नाम नाम नहीं लेते, क्वेश्चन ज़्यादा कर लो। हाँ जी चलिए, तो आप बोलोगे मैम यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो अराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा। कौन सा? अराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान। अब मैंने कहा बात करते हैं केरल स्टेट की, केरल में कौन सी घाटी है? चलो घाटी का नाम बताओ मुझे, केरल की नदी का नाम बताओ फटाफट से, और मुझे केरल में जितनी झीलें हैं उनका नाम बताओ। अभी चलो, अब मैंने आपको टाइम भी दिया है, अब देखती हूँ आप कितने अच्छे से बताते हैं। चलो फटाफट से बताओ, जैसे केरल में कौन सी घाटी है, फिर आप क्या बोलोगे?
बताओ बताओ, आप बोलना मैम देखो, और इडुक्की परियोजना किस नदी पर है? इडुक्की परियोजना बता दो किस नदी पर है। अब देखते हैं, है ना। अभी कह रहे हो ना मैम घाटी, अब बताओ यहाँ पे आप बोलोगे मैम इसी ना साइलेंट वैली भी बोलते हैं, साइलेंट वैली या शांत घाटी कहाँ पर है? केरल में है। और मैंने कहा केरल में कौन कौन सी नदियां हैं? आप बोलोगे मैम एक तो भरतपुझा है, एक पेरियार है और एक आपकी पंबा नदी है। और पंबा नदी को क्या कहा जाता है? केरल की गंगा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? केरल की गंगा। झील कौन कौन सी है केरल में बताओ फटाफट। तो आप बोलेंगे बेम्बाना झील है, बेम्बाना झील है। और कौन सी है? अष्टमुदी है, अष्टमुदी भी है। और एक है सस्थम कोट्टा, सस्थम कोट्टा। और ये भारत की सबसे बड़ी झील है वेम्बाना झील। भारत की वेम्बाना झील क्या है? भारत की सबसे बड़ी झील है, भारत की सबसे बड़ी झील है। इडुक्की परियोजना आपकी किस नदी पर है? पेरियार नदी पर निर्मित है, पेरियार नदी पर निर्मित है। ये बढ़िया से याद रखना है। ऑलराइट, चलिए अब अच्छे से समझ में आया है। देखो मैं आपको ना एक बात बता दूं, अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लगती हैं तो सात बजे ये डेली क्लास चलती है, तो आप ऐसे क्या करो कि आप ना एक मेरे नाम का रजिस्टर बना लो। आरुषि मैम की क्लास होने वाली है सात बजे, तो हम ये वाला रजिस्टर ले लेते हैं और इस पर हम अपनी पेन कॉपी लेंगे और उससे नोट करते हुए चलेंगे जो भी मैम एक्स्ट्रा पॉइंट्स बताती हैं, तभी याद होगा, अदरवाइज ऐसे याद नहीं होने का। देख लो, है ना। फिर आप कहोगे मैम एक्स्ट्रा पॉइंट्स तो हमारे सर से निकल जाते हैं, तो एक्स्ट्रा पॉइंट्स क्या करोगे हैं बताओ? तो क्या करोगे, एक कॉपी बनाओ, कल को एक कॉपी लेके आना, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे देखेंगे और जो भी मैं एक्स्ट्रा पॉइंट्स बताऊंगी वो लिखेंगे मेरे साथ साथ, ठीक है ना। चलो हाँ जी, यस मैम बोलो। हाँ जी मैम हम करेंगे। चलो हाँ आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है ये बताओ। हाँ फटाफट से, भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य किस में है ये बता दो, कहाँ पर है भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य? फटाफट से आंसर करेंगे, कहाँ पर है भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य बता दीजिए। तो आप बोलोगे मैम कहाँ पर है? कर्नाटक। कर्नाटक के कौन से स्टेट में है? चिकमंगलुरु में है। कहाँ पर है ये? आप बोलोगे मैम कर्नाटक के चिकमंगलुरु और शिमोगा जिले में है, है ना। ये बात याद कर लेंगे। केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है जो स्थित है कहाँ पर? नागालैंड में, मणिपुर में, त्रिपुरा में या असम में? तो आप बोलेंगे Keibul Lamjao national park the world's only floating national park is located located. देखो मैंने कहा कि मुझे ये बता दो, हाँ, मणिपुर की जीवन रेखा बताओ किसे बोलते हैं। एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, मणिपुर की जीवन रेखा। तो आपका आंसर क्या आएगा? आपका दौड़ता भागता हुआ आंसर आएगा मैम मणिपुर की जीवन रेखा लोकटक झील है। अच्छा जी, लोकटक झील पर क्या है? विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है इस झील पर। विश्व का एकमात्र, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है। अब उस नेशनल पार्क का नाम बताओ क्या है, नाम बताओ। तो आप क्या बोलोगे? केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है। अच्छा, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है। मैम क्या तैरता है, क्या तैरता है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क? क्यों तैरता है, क्या तैरता है? आप बोलना मैम फुमडी तैरती है। क्या तैरती है? फुमडी तैरती है। क्या तैरती है? फुमडी। क्या तैर रही है इस पे केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में? फुमडी, हरी हरी कलर की गाज जैसी है ना, फुमडी तैरती हैं। और अच्छा, फुमडी किससे बनती है ये? तो आप सीधे फुमडी क्या है पूछा जाता है एग्जाम में, तो आप बोलोगे मैम ये सड़ी गली वनस्पतियों के अवशेष हैं। सड़ी गली वनस्पतियों के अवशेष हैं, सड़ी गली वनस्पतियों के अवशेष हैं, ये बढ़िया से याद रखेंगे। और इस पे जो है केबुल लामजाओ नाम नेशनल पार्क पे आ, संगाई प्रजाति का हिरन भी पाया जाता है। क्या? संगाई प्रजाति का हिरन, डांसिंग डियर भी पाया जाता है। ठीक है, ये बढ़िया से याद करना है। तो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क मैंने क्या बताया, ये कहाँ पर है? आपका मणिपुर स्टेट में है। नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी सारामती शिखर है। ओके, याद रखेंगे। असम की जो पहाड़ियां हैं वो कौन सी कौन सी हैं? आप बोलेंगे मिकिर है, रेगमा है और बराइल है। ओके, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई। ये मिकिर, रेगमा, बराइल क्या है? ये आपके असम की पहाड़ियाँ हैं, असम स्टेट में। कार्बी एंगलोंग का पठार कहाँ पर है? कोई पूछे आप बोलना कार्बी एंगलोंग का जो पठार है, कार्बी एंगलोंग का पठार असम स्टेट में है, असम में है। और असम में क्या है? माजुली द्वीप। असम में क्या है? माजुली द्वीप है। असम में माजुली द्वीप है। माजुली द्वीप किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर। ये विश्व का एकमात्र सबसे बड़ा नदी द्वीप है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। सबसे बड़ा क्या है? नदी द्वीप है। माजुली द्वीप क्या है? माजुली द्वीप जो है असम स्टेट में है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। और माजुली द्वीप किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर है। ओके, हम्म, ये भी याद करना है।
आगे, प्रदूषण की कोटि या तीव्रता को कम कर रहा है या समाप्त कर रहा है, क्या कौन कर रहा है? तो देखिए मेरी बात ध्यान से सुनिए, उपशमन, उपशमन का जो तात्पर्य है, इसका तात्पर्य पता है क्या है? उपशमन का जो तात्पर्य है प्रदूषण की डिग्री या तीव्रता को कम करना। प्रदूषण की डिग्री, प्रदूषण की डिग्री या तीव्रता को कम करना, तीव्रता को कम करना या समाप्त करना। सिंपल सी डेफिनेशन याद कर लीजिएगा, ओके, कि उपशमन का जो तात्पर्य है वो क्या है? प्रदूषण की डिग्री या तीव्रता को कम करना या समाप्त करना। ब्रह्मपुत्र नदी पर आपका बी से ब्रह्मपुत्र नदी, बी से बोगीबील ब्रिज है, ओके, और लोहित नदी पर आपका भूपेन हजारिका पुल या उसे कह सकते हैं ढोला सादिया पुल है। ब्रह्मपुत्र नदी पे बी से ब्रह्मपुत्र नदी, बी से बोगीबील ब्रिज, ऐसे कंफ्यूजन ना हो, है ना। आगे आते हैं नेक्स्ट पर, पूरी तरह से प्लास्टिक कचरे से बनी, पूरी तरह से प्लास्टिक कचरे से बनी दुनिया की पहली पाल नौका है, जिसका उद्देश्य महासागरों में प्लास्टिक प्रदूषण के बारे में लोगों की जागरूकता बढ़ाना है। तो क्या है ये? पहली पाल नौका, पहली पाल नौका कौन सी है? तो आप बोलोगे फिलिप फ्लॉपी। ये मुझे पता है, आधे से ज्यादा बच्चों को याद नहीं होगा। पहली पाल नौका है फिलिप फ्लॉपी, फिलिप फ्लॉपी नाम भी देख लो क्या है, फिलिप फ्लॉपी। मुझे पता है ये नहीं पता होगा। आगे, तरल अपशिष्ट जल के ऊपर तैरने वाला वसा, ग्रीस और तेल जैसे ठोस पदार्थ क्या कहलाते हैं? स्लज। स्लज का मतलब क्या होता है? कीचड़। यही राइट आंसर हो जाएगा इसका, ओके, कीचड़। तरल अपशिष्ट जल के ऊपर तैरने वाले जो ग्रीस और तेल जैसे पदार्थ वो स्लज कहलाते हैं। ना ये कहलाएगा, ना ये कहलाएगा, ना ये कहलाएगा। ऑलराइट, चलो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन उड़ीसा की एक पारंपरिक पेंटिंग है? बताइए। मैम जी राजस्थान से हूँ, ऐसा ही बैच का स्टूडेंट, राजस्थली वाला। अच्छा ठीक है, ठीक है, मैं समझ गई। पढ़ो दीदी जी, मैं आपकी शादी में आऊँगा, प्लीज़ बता देना। मेरी शादी में आओगे? शादी हो गई है मेरी, दो साल होने वाले हैं मेरी शादी को। आओगे? आए बड़े यहाँ पर। चलो आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन उड़ीसा की एक पारंपरिक पेंटिंग है? पेंटिंग है वर्ली, पट्टचित्र, झांसी, मधुबनी, मतलब कुछ भी है। हाँ, मेरी शादी में आएंगे।
आगे चलते हैं वर्ल्ड नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन देखो। तो देखो मैं आपको ना अच्छी अच्छी वो बता दूं, जैसे फड़ पेंटिंग, अब मुझे ना आपसे पूछना जैसे फड़ पेंटिंग किससे संबंधित है, फड़ पेंटिंग बता दो किससे संबंधित है, ये बताओ फटाफट से। फड़ पेंटिंग बताओ। सोरा, सोरा पेंटिंग किससे संबंधित है, किस स्टेट से संबंधित है ये बताओ। सोरा है। गुलेर पेंटिंग किससे संबंधित है, गुलेर पेंटिंग, अब तुम्हें आंसर करना है। <laughs> गुलेर पेंटिंग किससे संबंधित, बाघ पेंटिंग किससे संबंधित है, बाघ पेंटिंग बता दीजिए किससे। मधुबनी पेंटिंग किससे संबंधित है, मधुबनी पेंटिंग बता दीजिए किससे संबंधित है। Pithora painting, Pattachitra painting, Pithora painting बता दीजिए किस स्टेट से संबंधित है। और पट्टचित्र पेंटिंग किस स्टेट से संबंधित है, पट्टचित्र पेंटिंग किस स्टेट से संबंधित है ये बता दीजिए जल्दी से। <laughs> आगे चलो फटाफट से। तो आप बोलोगे मैम इसका जो राइट आंसर होगा ना, जो पट्टचित्र पेंटिंग है, फटाफट से आंसर करो। तो पट्टचित्र पेंटिंग आपको बोलना मैम उड़ीसा से संबंधित है, ये उड़ीसा से संबंधित है। और पिथोरा पेंटिंग गुजरात स्टेट से संबंधित है। मधुबनी तो सब जानते होंगे मोस्टली, मधुबनी बिहार से संबंधित है, है ना। और फड़ पेंटिंग मध्य प्रदेश से, जहां पर आपकी भोजताल झील है। सोरा पेंटिंग किस स्टेट से है, तो उड़ीसा से संबंधित है, उड़ीसा से है। बाघ पेंटिंग मध्य प्रदेश से, और एक बची गुलेर पेंटिंग तो हिमाचल प्रदेश से। गुलेर पेंटिंग हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। आई बात समझ में? <laughs> चलिए अगले पर चलें, अगला देखते हैं। तो निम्नलिखित में कौन उड़ीसा की एक पारंपरिक पेंटिंग है? आप बोलोगे क्या होगा इसका राइट आंसर? तो आप यहाँ पे ये क्या <laughs> यहाँ पे पट्टचित्र इसका राइट आंसर हो जाएगा, पट्टचित्र। हाँ, पट्टचित्र पेंटिंग उड़ीसा से संबंधित है। बाकी मैंने और सारी लिखवा दी हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्या कह रहा है, भारत में पेंटिंग के संदर्भ में निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अभी मैंने बताई ना सारी पेंटिंग, सारी पेंटिंग की स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इस क्वेश्चन का आप इजीली आंसर कर सकते हैं कि कौन सुमेलित नहीं है। फड़ पेंटिंग तो किससे संबंधित है? राजस्थान सही। सोरा पेंटिंग उड़ीसा से सही। गुलेर पेंटिंग हिमाचल प्रदेश से, ये आएगा हिमाचल। मैम जो यहाँ पे राइट आंसर होगा ना, अभी तो आपने पहले भी बताया हमें इतना बढ़िया करके कि ये हिमाचल प्रदेश में है, है ना। ये देखो अभी मैंने बताया ना, आप बोलोगे दीदी अभी तो आपने हमें बताया कि ये कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है ना।
आगे आते हैं, यह सिक्किम के लिंबू समुदाय का पारंपरिक वाद्य यंत्र है। इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए क्या होगा। ये कह रहा है तो चुटके है, नोमाती है, या छपा छयामबूंग है, और या जियू रूम सिली है। तो छयाप बूंग, छयाप बूंग सिक्किम के लिंबू समुदाय का पारंपरिक वाद्य यंत्र है। अगला क्वेश्चन, माहुरी एक पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्र है जो किससे संबंधित है, कौन से स्टेट से? तुरी, बंगल और पाका। देखो तुरी, आगे बताओ। हम्म पीडीएफ आपकी फ्री फोल्डर में मिलेगी, जाके क्लास को सभी लाइक कर दीजिएगा। मैम आपकी बदौलत में शादी हो गई मैम, क्या नहीं सुना <laughs> क्या है? चलो क्या कह रहा है, हाँ तुम क्वेश्चन पे आओ, टाइम हो गया एक्स्ट्रा। और my dear sister, मैं आपकी बदौलत यूपी में लग गया, मेरी बहुत हार्दिक इच्छा है कि ठाकुर, हाँ बिल्कुल आ जाइए, आपका स्वागत है। <laughs> चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये उड़ीसा से संबंधित है, कौन सा? माहुरी। माहुरी किससे संबंधित है? उड़ीसा से। तुरी, बगल और पावा किस राज्य के लोक वाद्य यंत्र हैं? तो आप यहाँ पे बोलेंगे गुजरात स्टेट के, है ना। नेक्स्ट क्लास का टाइम हो गया है, जल्दी से अच्छे से आंसर कर लेंगे, ठीक है। हाँ आगे आते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट है ये भारतीय, आप बोलोगे बांसुरी वादक कौन है? तो यहाँ पे जो है इसका जो राइट आंसर दोगे आप मुझे कैसे करके दोगे, ऑफलाइन कमेंट्स करके दोगे, है ना। कैसे दोगे? ऑफलाइन कमेंट्स करके दोगे। और अब मुझे बताना आज का सेशन कैसा लगा। सभी अच्छे से क्लास को लाइक कर देंगे, शेयर करेंगे। डेली ये सेशन होता है सेवन पी एम पर होता है, सेवन पी एम पर डेली मैं लाइव आती हूँ और मैं आपको जो एक्स्ट्रा नॉलेज बताती हूँ, जो एक्स्ट्रा चीज़ें बताती हूँ, एक्स्ट्रा फैक्ट बताती हूँ, प्लीज़ एक कॉपी बना लो कि आरुषि दीदी के नाम की एक कॉपी है, इसमें हम बेस्ट बेस्ट से जितने भी मैम या दीदी पॉइंट्स नोट कराती हैं वो हम करते चलेंगे, ठीक है। बहुत अच्छे से पढ़ना है, मन लगा के पढ़ना है और सब आपको भी याद हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब बताओ सेशन कैसा लगा, जल्दी से बता दो सारे स्टूडेंट्स मिलकर। हम्म देखूं कितने बच्चे हैं और अच्छे से याद कर लेना सभी स्टूडेंट्स। ओके, क्लास सही लगी ना? अच्छे से याद करना है, मस्त तरीके से पढ़ना है, बहुत ही बढ़िया तरीके से, ठीक है। सभी को जितना मैं बता रही हूँ उतना बहुत अच्छे से करना है। क्लास को सभी जाते जाते लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। कल फिर मिलेंगे सेम टाइम सेम जगह सेवन पी एम पर। और अच्छे से पढ़ने के लिए आज के लिए इतना ही। इसकी पीडीएफ मैं डाउनलोड कर देती हूँ। हाँ शेड्यूल।
चलो इसकी मैंने ये पीडीएफ सेव कर दी है तुम सबके लिए। ओके, आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। अरे।